जय Maa Annapurna दोस्तों, आज हम बनाना सीख रहे हैं बैगन की इतनी लाजवाब सब्जी कि अगर आपको भूख ना हो तो भी आप खा सकते हैं, और अगर आप खाने बैठे हैं ना तो बिल्कुल डबल खाने वाले हैं। ऐसी ये सब्जी इतनी चटकारेदार होती है। तो इसके लिए सबसे पहले हम कुछ चीज़ों को ड्राई रोस्ट करेंगे, जिसमें कि हमारी कुछ सूखी लाल मिर्चें हैं, कुछ सिंपल वाली मिर्चें हैं, कुछ मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है। देखिए ये दो कश्मीरी लाल मिर्च ली है, धनिया, जीरा और सौंफ, इन सभी को हमको ड्राई रोस्ट करना है, जिससे कि इसमें से हल्की सी खुशबू आने लगे। लो फ्लेम पे आप करेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे क्योंकि मसाले जल जाएंगे तो उसमें से जो हमको एरोमा चाहिए वो नहीं मिलेगा। इसलिए लो फ्लेम पर ही आप इनको धीमे धीमे भुने। जब ये पॉपअप करने लगें तो बिल्कुल भीनी भीनी सी खुशबू आपको आने लगेगी और इसको निकाल के ठंडा करके आपको इसको एक पाउडर बना लेना है। तो देखिए अब हम ये हमारा हो चुका है, हम इसको ठंडा करके पाउडर बना लेंगे। अब इसमें हम कुछ चीज़ें और रोस्ट करेंगे, जिसमें कि ये हमारा मूंगफली है, पॉपी सीड है और हमारा नारियल का बुरादा है और तिल है। तो जो भी चीज़ें हैं ये फ्रेंड्स हमको ड्राई रोस्ट करनी है। तो सबसे पहले टाइम जो लेगा वो मूंगफली लेगी, तो इसलिए हम पहले मूंगफली को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर अगर आपके पास खसखस या पॉपी सीड जिसको बोलते हैं ना हो तो आप दस से बारह दाने काजू भी ले सकते हैं, वही काम करेगा। तो बिल्कुल इनको भी हमको लो फ्लेम पे धीरे धीरे से भुनना है, जिससे कि अपना जो नेचुरल फ्लेवर है वो दे सकें। तो तिल जब पॉपअप करने लगे, सब कुछ देखिए बिल्कुल अच्छे से उछलने लगा है, एकदम लो फ्लेम पे मैं कर रही हूँ। इसी तरीके से हमको इसको भुनना है और भुनने के बाद में हम इसको थोड़ा सा ठंडा करेंगे। तो देखिए बिल्कुल चलाते हुए आप इनको भून लीजिए। अगर आप चलाएंगे नहीं तो जो नारियल का बुरादा है, डेसिकेटेड कोकोनट है, वो हमारा नीचे जलने लगेगा। आप इसको छोड़िएगा नहीं, क्योंकि अगर आपने छोड़ दिया तो वो चीज़ें जल जाएंगी हमारी, और जलने के बाद में वो टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं देगा हमारी सब्जी में। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसको महीन पाउडर बना के रखा था, ये है। अब इसी में हमको अपना ये जो हमने मूंगफली वाला जो रोस्ट किया है चीज़ें, मूंगफली, खसखस और और हमारा नारियल का बुरादा और तिल, इन सबको भी हम इसी के अंदर मिला लेंगे। और इसके साथ में अब मैं मिला रही हूँ यहाँ पर टमाटर का पेस्ट, जो कि मेरे पास हमेशा ही रहता है। मैंने आपके साथ में इसकी वीडियो भी शेयर की है कि इसको आप कैसे स्टोर कर सकते हैं, टमाटर अगर आप ज़्यादा लाते हैं तो तो वो मैं इसमें मिला रही हूँ। अगर आपके पास ये ना हो तो सिंपली एक टमाटर आप काट कर इसमें डाल दीजिए, उसका उसके साथ में इसका पेस्ट कर लीजिए। तो देखिए इस तरीके का आपका पेस्ट तैयार हो जाएगा। और अब मैंने यहाँ पर देखिए इस तरीके छोटे वाले बैगन लिए हैं, आप सफ़ेद वाले बैगन से बनाइएगा और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो देखिए इस तरीके से छोटे वाले बैगन लिए हुए हैं मैंने, और इसको आपको चार भाग में काटना है। और इस तरीके से काटिए कि इसकी डंडल इससे अलग ना हो, और बिल्कुल बैगन को एकदम चेक कर लीजिए, क्योंकि बैगन में कई बार अंदर से कीड़ा होता है। तो इस तरीके से आप कट लगाते हुए सारे बैगन काट कर तैयार कर लीजिए और बिल्कुल एकदम अच्छे से चेक कर लीजिए, नहीं तो इसके अंदर कभी कभी कीड़ा रह जाता है तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसको कर लिया। अब इसके अंदर आपको ये फिल करना है।
तो आप ये नाइफ़ से करिए, काफ़ी आसान होगा आपको। इस तरीके से हम सारे मसालों को इसके अंदर भर देंगे। तो देखिए इस तरीके से हम चारों तरफ से अपने मसालों को इसके अंदर फिल कर देंगे और इसी तरीके से हम अपने सारे बैगन को तैयार करके रखेंगे। और जो एक्स्ट्रा ये जो ऊपर लगे हुए हैं हमारे मसाले, इनको आप निकाल लीजिए। ये देखिए इस तरीके से हमारा ये एक बैगन तैयार हो गया। इसी तरीके से हम दूसरा भी तैयार करेंगे और पूरे तैयार कर लेंगे हम। और ये फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी लगती है, आप नान के साथ खाएं या रोटी के साथ में खाएं, इवन आप राइस के साथ में भी इसको अगर लेते हैं ना तो कंप्लीट मील है, आपको और कोई भी कोई भी चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छी ये सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप अपने सारे बैगन को तैयार कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सारे बैगन भर लिए और ये जो मसाला बचा हुआ है इसका भी अभी हमें यूज़ है, वो हम आगे दिखाते हैं आपको। तो देखिए अब मैंने एक पैन में लिया हुआ है सरसों का तेल, या फिर जो भी आप कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं, पर मैं बोलूँगी सरसों का तेल आपके सेहत के हिसाब से भी बहुत अच्छा है और इसके साथ में इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो इसलिए अब हम इसमें अपने सारे बैगन को डाल के और इसको हम गोल्डन कलर, मतलब अच्छे से पक जाए और साथ में इस पर एक कलर भी आ जाए, इतना हमको कुक करना है। तो चलिए ये हम धीरे धीरे उधर होने देते हैं और दूसरी तरफ इसका मसाला लगाते हैं। एक पैन में मैंने फिर से सरसों का तेल लिया है और इसमें अब बघार देंगे हम हींग का, क्योंकि बैगन के साथ में हींग का बघार बहुत ही ज़रूरी होता है और ये शायद सभी को पता होगा, सभी के घरों में पड़ता भी है। तो बैगन के साथ में मैंने हींग का बघार दिया है, इसी के साथ में थोड़ा सा जीरा तड़के में दिया है और साथ में हमने यहाँ पर डाली हुई है करी पत्ते, मतलब पाँच से छः दाने, छः पत्ते आपको लगेंगे करी पत्ते के। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और जब सब कुछ आपका पॉपअप हो जाए, अच्छे से कैकल होने लगे, अब हम इसमें डालेंगे दो प्याज बारीक पिसा हुआ। हमने मिक्सी में आ, इसको बस पीस लिया है, एक पेस्ट बना लिया है, क्योंकि ये जो सालन जैसा बनता है ना, तो इसको अगर आप स्मूथ स्ट्रक्चर जब आता है तभी अच्छा लगता है। अगर आप इसमें प्याज का तड़का देंगे ना तो वो बात नहीं आएगी, इसलिए प्याज को पीस के हमने इसमें डाला है और इसको हम गोल्डन कलर आने तक भुनेंगे। तो जब तक हमारा प्याज भुन रहा है, एक बार हम अपने बैगन को भी देख लेते हैं। तो देखिए बैगन में थोड़ा सा गोल्डन कलर आ गया है और मैंने इस तरीके से इनकी डंडियाँ पकड़ते हुए थोड़ा सा उलट पुलट कर दिया था एक बार, तो एक बार मैं और कर देती हूँ और इसको अच्छे से इसको हम गोल्डन कलर आ जाने तक और पकने तक हम इसको पकाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से आप कर लें। और अब देखिए ये जो ये इस तरीके से गोल्डन कलर आ रहे हैं इस पर। तो अब यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी ली हुई है गुड़ और थोड़ा सा ही इमली लिया हुआ है, तो इससे इसमें खट्टा और मीठा जो टेस्ट आता है ना बहुत ही अच्छा आता है।
और ये देखिए अब हमारे ये बैगन बिल्कुल पक गए हैं और देखिए अच्छे से गल चुके हैं। देखिए मैं चम्मच से छू रही हूँ, बिल्कुल मुझे लग रहा है कि ये गल चुके हैं। तो अब मैंने इनको गैस को कर दिया है बंद और इतने ही देर में देखिए हमारे प्याज भी गोल्डन कलर के हो चुके हैं। तो अब हम इसमें बाकी चीज़ें मिलाएंगे। इसमें मसाले बहुत लिमिटेड पड़ते हैं। हमने लाल मिर्चा, हल्दी और थोड़ा सा किचन किंग मसाला लिया है। अगर आप चाहें तो सब्जी मसाला भी ले सकते हैं, बस थोड़ा थोड़ा ही लेना है। बिल्कुल इसमें जो भी फ्लेवर आता है ना, जो अपने भुने हुए मसाले लिए हुए, जो हमने पेस्ट तैयार किया उससे आता है। तो हल्का सा ही हमने यहाँ पर हल्दी और लाल मिर्च लिया है। अगर आप किचन किंग मसाला नहीं भी लेंगे तब भी काम चल जाएगा। तो जिसमें मैंने मसाला पीसा था ग्राइंडर में, उसी का पानी, उसको थोड़ा सा धुल के उसका पानी यहाँ पे डाला है, जैसे कि हमारे मसाले जले नहीं। और इनको हम थोड़ी देर के लिए भुनेंगे कि मसाले हमारे अच्छे से पक जाएं। तो देखिए ये हमारा जो तेल अच्छे से छूटने लगा है। तो अब हम इसमें अपनी नेक्स्ट चीज़ डालेंगे, जिसमें कि वो हम डाल रहे हैं दो चम्मच अपना टमाटर का पेस्ट। जो मैंने टमाटर वहाँ पे डाले थे वही टमाटर का पेस्ट मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। फिर मैं बोल रही हूँ अगर आपके पास टमाटर का पेस्ट नहीं है तो आप यहाँ पे पिसा हुआ एक टमाटर भी ले सकते हैं, या फिर बारीक कटा हुआ टमाटर लेंगे तो आपको थोड़ा जब तक गल नहीं जाए तब तक आपको उसको कुक करना होगा। पर मैंने टमाटर का पेस्ट लिया है तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसमें मिक्सअप हो गया। तो अब जो हमारा मसाला बचा हुआ था वो भी हम इसमें डालकर अच्छे से भुनेंगे। वैसे ये सारे मसाले हमारे पहले से भुने हुए हैं, पर हमको एक दो मिनट और लगने वाला है इनको भुनने में। तो हम इसको लगातार चलाते हुए इसको भून लेंगे। तो मैं यहाँ पे नॉन स्टिक की कढ़ाई चढ़ा यूज़ करी हूँ फ्रेंड्स, तो ये इतना नहीं चिपक रहा है। लेकिन अगर आप कोई और मटेरियल का पैन या कढ़ाई यूज़ करेंगे तो तले से वो चिपकेगा, इसलिए आप ध्यान दीजिए, लगातार चलाते चलाते रहना पड़ेगा आपको। और क्योंकि इसमें ना सारी चीज़ें चिपकने वाली हैं, जैसे आपने तिल यूज़ किया है, पॉपी सीड यूज़ की है, तो वो सारी चीज़ें तले से जाकर चिपक जाती हैं। तो अब मैंने इसमें ट्रांसफ़र कर दिए हैं अपने बैगन और इनको हल्के हाथ से उलटते पलटते थोड़ा सा मिक्स करेंगे इसमें। इस तरीके से हमने मिक्स कर लिया। अब हम इसमें मिला रहे हैं ग्रेवी के लिए पानी। तो पानी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, पर ये मैं बता रही हूँ सेमी थिक रहता है, बहुत ज़्यादा ना पतला करिए ना ज़्यादा गाढ़ा ही। तो यहाँ पर करीबन मैं एक से डेढ़ गिलास पानी यहाँ पे ऐड कर रही हूँ और आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं कि आपको कितनी ग्रेवी रखनी है। तो मैं यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी ऐड कर रही हूँ इसमें। तो ये देखिए मैंने डेढ़ गिलास तक पानी इसमें ऐड कर दिया। हल्का सा हम इसको स्टर करेंगे। ये देखिए एकदम हल्के हाथ से कि हम आपके बैगन जो हैं वो डिस्टर्ब ना हो, इस तरीके से आपको इनको चलाना है। तो ये देखिए अब हमारे ये तैयार हो गए। अब हम इसमें डालेंगे नमक।
स्वाद अनुसार नमक डालने के बाद फ्रेंड्स इसको हमको धीमी आंच पर ढक कर करीबन पाँच से सात मिनट तक इसको कुक करना है, जिससे कि जो मसाले का भी फ्लेवर है और सारा कुछ एकदम आपस में मिक्सअप हो जाए। तो चला लेने के बाद इसको पाँच से सात मिनट हम ढक के पका लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। तो हम खोल कर देख रहे हैं, देखिए कितना प्यारा कलर आया है इसका और बहुत ही रिच ग्रेवी के साथ में हमारा ये जो सब्जी है बिल्कुल बैगन की, जो सभी को पसंद नहीं आती है, वो बनकर तैयार है। और जो मैंने गुड़ और इमली का भिगो के रखा था ना, उसको मैंने पानी इसमें डाल दिया है और बिल्कुल अब हमारी सब्जी तैयार हो चुकी है। अब हम इसको कर रहे हैं बंद, और बंद करने के साथ में ही हम इसमें डाल रहे हैं हरा धनिया। बिल्कुल स्वाद, इसके बिना तो ठंडियों में मज़ा ही नहीं आता। किसी भी सब्ज़ी में अगर ये पड़ जाती है तो क्या कहने ही है। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं हरा धनिया और गैस को करते हैं बंद। उसके बाद हम कर लेते हैं इसको सर्व। तो लग रहा है ना यमी। तो बिल्कुल फ्रेंड्स, अब इस बार आप भी ये सब्ज़ी बनाइए और रोटी, नान या चावल के साथ में एंजॉय करिए। तो चलिए अब इसकी मैं थिकनेस भी दिखाती हूँ, इसको सर्व करके दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने इस तरीके की कढ़ाई ली है सर्व करने के लिए और इसकी ग्रेवी देखिए, थोड़ा कलर फ्रेंड्स आपको थोड़ा सा अलग आ रहा है क्योंकि लाइट हमारे यहाँ थोड़ा सा दूसरे तरफ से लगी हुई है ना, इसलिए आपको कलर सब्जी का बिल्कुल अलग ही आ रहा है। सब्जी बनी कुछ और कलर की है और यहाँ पे दिख कुछ और रहा है। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और आप लोग भी बिल्कुल इसी तरीके की इस बार बैगन की सब्जी बनाकर देखेंगे और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ में शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी रेसिपी के साथ में मैं आप सबसे ले रही हूँ विदा। नेक्स्ट रेसिपी में फिर मिलूंगी। Okay my friends, bye bye.